जय श्री राम। संत महाराज अश्विनी बेदी जी, बहन जी, और आज इस यज्ञ में जो स्वामी सत्यानंद जी महाराज जी के कृपा से साठ साल से चल रहा है और यहाँ इस यज्ञ के अंदर इतने सालों का तप, और जब मैं यहाँ आया मैं देख रहा था, सुन रहा था, ऐसा लग रहा था कहीं ना कहीं राम जी, हनुमान जी, स्वामी जी महाराज कहीं ना कहीं हमें सुन रहे हैं, हमें देख रहे हैं
वाह।
और हमें आशीर्वाद दे रहे हैं।
जय हो, जय श्री राम।
मैं आज, क्योंकि समय बहुत थोड़ा है, एक सच्ची कहानी अपनी ज़िंदगी की सुनाना चाहता हूँ, जो मुझे एक पापी, एक गुनाहगार व्यक्ति को एक छोटी सी सेवा मिली थी राम जी की कृपा से। आज मैं 19 साल से किसी दोस्त के साथ बालाजी मेहंदीपुर मत्था टेकने गया था और वो दिन मुझे याद है कितनी हनुमान जी की, राम जी की कृपा होती है। मैं कोई ये सोच के नहीं गया था कि मैं कुछ आपसे मांगने आया हूं, मुझे ले गए, मैं चला गया। पर उस दिन इस राष्ट्र के ऊपर, मातृभूमि के ऊपर बहुत बड़ी आफत आने वाली थी, जो मैं यहां सबको बता नहीं सकता। इस देश की संस्कृति, इस देश का इतिहास, इस राम जी के इतिहास को तोड़फोड़ करने की कोशिश उन दिनों में हो रही थी। तो मैंने हनुमान जी के सामने जब आरती हो रही थी, आंखों में आंसू थे, मैंने कहा हनुमान जी आप कहाँ हो? हम सब आपके चरणों में रहते हैं, आपकी पूजा करते हैं, दुनिया में बैठा हुआ हर भारतीय आपके चरणों में रहता है। आज इस हिंदुस्तान के अंदर एक मातृभूमि के ऊपर एक बहुत बड़ी आफत आने वाली, कृपा करके हमारे पे कृपा करना। मेरा दोस्त कहने लगा आपकी आंखों में आंसू, आप रो रहे हैं। मैंने उसको बताया नहीं। आरती हुई, कहाँ से वो जल, कहाँ से अमृत आता है, वो सब श्रद्धालुओं को ऊपर डालते हैं, छिनकते हैं। और जैसे ही मैं गाड़ी में बैठा तो मैंने कहा, रेडियो लगाओ, कोई फैसला ऐसा आने वाला था। जब रेडियो लगाया तो फैसला वही आया जो हमने हनुमान जी से अपने दिल से माना। हमने कहा, जय श्री राम, जितनी देर तक ये बम्बों से बचा हुआ जीवन का हिस्सा है शरीर का, हिम्मत रखना, हम आपके चरणों में हर महीने जरूर आएंगे। मैं जाता रहा। तो एक वक्त ऐसा आया, हनुमान जी ने भी हमारा इम्तिहान ले लिया, हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दिया। एक दिन जब कुछ ऐसे लोगों ने जिन्होंने रामेश्वर, जहां राम जी का स्थान, जहां हनुमान जी का स्थान, उसकी पवित्रता को तोड़ने की कोशिश की और यह ऐलान किया कि राम सेतु के आसपास सब टूट जाएगा। मैंने हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते कहा, हे राम जी, हे हनुमान जी, जहां तो आपके द्वार आना छोड़ दूंगा, मंदिर जाना छोड़ दूंगा, या राम सेतु टूटने नहीं दूंगा। ये बम्बों से बचा हुआ शरीर का हिस्सा राम सेतु में आपके चरणों में दे दूंगा। चला गया उन्हीं दोस्तों के साथ मैं राम सेतु, इक्की कुओं का स्नान करके शपथ ले ली, जिस दिन इस राम सेतु को, को तोड़ने की कोशिश करेगा, इसकी तरफ हाथ लगाने की कोशिश करेगा, ये बम्बू का बचा हुआ जीवन का हिस्सा, मरना तो वैसे ही है, जैसे महाराज जी बता रहे थे, एक दिन जाना है। और जगाधरी वाले हमारे हरबंस सिंह जी आज नहीं हैं, वो यही कर, कहा करते थे, हम आदमी हैं, एक दम के पल की खबर नहीं, एक दिन जाना है। क्योंकि ना राम जी आपके चरणों में हमारा जीवन बचा हुआ चले जाए, इससे बड़ा काम क्या होगा। हम सोचते रहे कई वर्ष, एक साल डेढ़ साल, मौत कैसे आएगी, पर उन्हें हमने उसको पब्लिसिटी नहीं की, क्योंकि दिल से इच्छा थी कि राम के चरणों में हमें अगर मौत मिलती है तो हम लेंगे। एक वक्त ऐसा आया, एक मेरे दोस्त ने कहा कि सात बजे जी टीवी लगाओ। मैंने जी टीवी लगाया, उसमें कार्यक्रम आया, मिल गए राम। मैं कहा मौत फिर दूर चली गई इतने बम्बों से, फिर मौत की इंतजार रही। पर क्या कहूं, जब नरेंद्र मोदी जी आए, मैं बीजेपी में नहीं हूं, और मेरे लिए राष्ट्र प्रथम है। जब वो महान योद्धा इस देश के अंदर हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री बना और नितिन गडकरी बने उस डिपार्टमेंट के मंत्री, पहला ऐलान किया राम सेतु नहीं टूटेगा। बोलो जय सिया राम, राम सेतु नहीं टूटा।
जय श्री
और उसके बाद आज राम जन्मभूमि का निर्माण भी हो गया। 500 साल का इतिहास, लाखों कुर्बानियां, लाखों शहादतें हुई। हम नहीं सोच सकते थे अपने जीते जी कि हम राम जन्मभूमि का निर्माण देखेंगे। आज राम जन्मभूमि का निर्माण भी हुआ। आज वाराणसी के अंदर कॉरिडोर का भी काम हुआ। आज करतारपुर साहब गुरु नानक देव जी का कॉरिडोर भी खोल दिया गया। आज आने वाले वक्त के अंदर जो हम कभी नहीं सोच सकते थे, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गुरु गोबिंद सिंह महाराज का वो स्थान जिनके साहबजादों ने आज के दिनों में नियों में चनवा के मानवता की रक्षा के लिए कुर्बानी दी थी, हेमकुंड साहब का भी रास्ता बनाया जाएगा। ये उस योद्धे को सेवा दी। तो मैं आज के दिन ज्यादा समय नहीं लूंगा, मैं यही कहूंगा, जिस तरीके से महाराज जी ने बोला और शांति से आपने सुना, मेरी आंखों में भी आंसू थे, शांति से, दिल से, अगर राम जी, सतनाम वाहिगुरु, अपने गुरु साहिबानों को अगर हमने मान लिया, वो हमेशा आपके साथ साथ है, अपन से दूर नहीं है। और मैं उस हनुमान जी के मंदिर के बाद, बालाजी मेहंदीपुर जी के बाद, राम सेतु के बाद, अयोध्या के बाद, पता नहीं हिंदुस्तान के कोने कोने में वो ऐतिहासिक स्थान, मंदिर, चाहे कर्नाटका हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे मद्रास हो, कोई ऐसा नहीं रहा होगा जिनका दस दस हजार का इतिहास, पांच हजार का इतिहास, सामने भगवान विराजमान, उनके चरणों में दर्शन भी मैंने कर लिए, तो ये आस्था मैंने देख ली। तो इन्हीं शब्दों के साथ महाराज जी, मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूं कि आप हमेशा कृपा रखें, हमारा राष्ट्र मजबूत रहे, हमारा एक दूसरे से प्रेम मजबूत रहे, हमारे देश के ऊपर आफत ना आए, हमारी सीमाएं सुरक्षित रहे, हमारे भारत माता के वो जवान जो सीमाओं की रक्षा करते हैं, वो रात दिन जागते हैं, हम सोते हैं, वो हमेशा सुरक्षित रहे। इन्हीं शब्दों के साथ आपका शुक्रिया अदा करता हूं। जय श्री राम, वंदे मातरम, सतनाम वाहिगुरु।